Hello guys, this is Priyanka Yadav and a very big welcome to all of you on this channel. First of all, I will discuss about this video. This video is based on syntax as you can see here. As always, one more information guys, this video will be bilingual. यानी कि यह वीडियो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमने अपनी पिछली वीडियो में जो है वो Syntax यानी कि subject verb agreement स्टार्ट कर दिए थे और जो है हमने इसका 50 परसेंट पार्ट कवर भी कर लिया है और इसी सीरीज़ को हम आगे बढ़ाएंगे अपनी। और दोस्तों, एक बात और, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, हमारा कंटेंट आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ अपने फ्रेंडों के साथ इसे शेयर भी कीजिए जो लोग बेसिक से इंग्लिश सीखना चाहते हैं, जिन लोगों की इंग्लिश काफ़ी कमज़ोर है, तो आप उन लोगों को प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए दोस्तों, अब चलते हैं अपने टॉपिक पर। हमारा यहाँ पर हम जो अपने रूल्स पढ़ रहे थे उसकी सीरीज़ में हम अपना नेक्स्ट रूल देखते हैं। यहाँ पर लिखा गया है यदि सिर्फ दो पर्सन की बात हो तब। तो दोस्तों, कल आपने एक रूल पढ़ा था, कौन सा? टू थ्री वन। ये सीक्वेंस का आपने रूल पढ़ा था, जहाँ पर टू थ्री वन का मतलब क्या था, हमने आपको बताया था कि जो हमारे फर्स्ट पर्सन होते हैं वो होते हैं आई एंड वी. हमारे जो सेकंड पर्सन होते हैं वो होता है यू। सेकंड पर्सन में सिर्फ यू आता है। और हमारे जो थर्ड पर्सन होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, वह होते हैं ही, शी, इट, दे। ये हमारे थर्ड पर्सन होते हैं। तो यही था हमारा टू थ्री वन। या एक रूल था कि अगर टू थ्री वन के सीक्वेंस में दिए गए हों तो हमारी वर्ब प्लूरल आती है, ठीक है। तो उसी के रूल में आगे यह बताया गया है, तब यह था कि तीनों पर्सन एक साथ आए। कैसा? तीनों पर्सन, जैसे हमने कहा टू थ्री वन, तो ये हमारे तीनों पर्सन एक साथ थे। लेकिन आज का जो रूल है इसमें दिया गया है यदि सिर्फ दो पर्सन है, जैसे कि हमने लिख दिया टू थ्री वन, अभी हमारे दो पर्सन है तो हमने यहाँ पर लिखा टू थ्री, यानी कि अगर ये सिर्फ आए। फिर हमने टू थ्री वन में हमने कह दिया कि हमारा टू और वन एक साथ आए, और फिर जब हमने टू थ्री वन के सीक्वेंस में कहा कि हमारे जो थ्री वन है वो एक साथ यहाँ आए, यानी तीन पर्सन में से दो पर्सन मिलाकर एक एक साथ आते जाएं। तो हमने जब कहा कि जब हम इस सीक्वेंस को फॉलो करते हैं तब क्या होता है, तब हमने देखा कि हमने जैसे कहा कि हमारा टू थ्री वन का सीक्वेंस था, तो हमने कहा कि हमें हमने ये वाला सीक्वेंस ले लिया। मान के चलिए कि हमारे पास ये दो पर्सन आते हैं, हमारा सेकंड पर्सन कौन सा है, यू है। हमारा थर्ड पर्सन कौन सा है, ही, शी, इट, दे, ये हमारे थर्ड पर्सन थे। तो थर्ड पर्सन में से कोई एक सा भी आ गया तो हमने ये दो पर्सन ले लिए। यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर दिया है यू एंड ही, क्या दिया है? यू एंड ही। तो यह हमारे टू थ्री का सीक्वेंस हो गया, यानी कि हमारे टू थ्री वन में से टू थ्री के दो पर्सन हमारे पास आ गए। तो यहाँ पर हमने लिख दिया यू एंड वी. हमने कहा था कि जब भी यह एंड से जुड़े हों तो हमारी जो वर्ब कैसी आती है, वर्ब जो है हमेशा हमारी प्लूरल आती है। कैसी आती है? प्लूरल आती है। तो यहाँ पर जो हमारी वर्ब है वो प्लूरल है। आप ये मत देखना, देखना दोस्तों, आप कहोगे कि यहाँ पर तो ही है बट हमारे ही तो हमारा सिंगुलर है, तो वर्ब सिंगुलर क्यों नहीं आई। यहाँ पर आपको सीक्वेंस याद रखना है, आपको ये देखना है कि कहीं टू थ्री वन का कोई रूल तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि टू थ्री वन के सीक्वेंस में कुछ चल रहा हो या फिर टू थ्री टू वन और थ्री वन के सीक्वेंस में कुछ चल रहा हो। अगर ये सीक्वेंस आते हैं तो हमारी जो वर्ब कैसी है हमेशा वो प्लूरल आएगी। कैसी आएगी? प्लूरल आएगी। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, यहाँ पर जो है हमारा वो टू वन का दिया गया है, यू एंड आई, आई जो है हमारा क्या है? फर्स्ट पर्सन है। तो यहाँ पर you and I were, were, were कैसी है हमारी? प्लूरल वर्ब है, वर प्लेइंग क्रिकेट। तो ये तो था हमारे टू थ्री वन का सीक्वेंस जो हमने कल भी पढ़ा था दोस्तों। कल हमने तीन पर्सन का एक साथ पढ़ा था, आज जो है वो हमने दो पर्सन का एक साथ पढ़ा है। अब आइए आगे देख लेते हैं। ये जो है हमारा वो थ्री वन का दिया गया है, हमारा ही कौन सा है? थर्ड पर्सन, आई कौन सा है? फर्स्ट पर्सन। तो ये थ्री वन का सीक्वेंस दिया गया है। आगे रूल देख लेते हैं। आगे हमारा दिया गया है यदि तीनों पर्सन के प्रोनाउन, क्या तीनों पर्सन के प्रोनाउन एंड से जुड़कर, किससे जुड़कर? एंड से जुड़कर। अब हमने आपको बताया था कि प्रोनाउन क्या होते हैं, हमने कहा था ही, शी, इट, दे, जो नाउन को रेफर करें वो प्रोनाउन होते हैं। जैसे हमने कोई स्टोरी पढ़ते हैं तो हमने पढ़ते हैं कि Ram is a good boy, फिर हम बार बार राम रिपीट नहीं करते हैं, उसकी जगह अगर राम मेल है तो हम उसकी जगह ही यूज करते हैं, और मान के चलिए जैसे अगर सीता दिया गया हो वो फीमेल है तो उसकी जगह हम सी यूज करते हैं। तो जो हमारे नाउन को रेफर करें उसे हम क्या कहते हैं? प्रोनाउन कहते हैं। तो यहाँ वही कहा गया है कि यदि तीनों पर्सन, कौन कौन से? First person, second person, third person, जिनकी अभी हमने बात की थी और आपको बताया था। तो यहाँ पर कहा गया है यदि तीनों पर्सन के प्रोनाउन एंड से जुड़कर भूल, दोष, पाप, अपराध, कौन कौन सी चीज़ें? भूल, कौन कौन सी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर भूल जाए, मान के चलिए हमने कोई मिस्टेक कर दी हो या हमने कोई क्राइम कर दिया हो, आ, तो ये चार चीज़ें आप याद रखिए। यानी कि आप याद रख सकते हैं इन द नेगेटिव सेंस है, कोई गलत काम के लिए, जैसे हमने कोई गलती की है, हमने कोई दोष है, हमने कोई पाप कर दिया है, कोई अपराध कर दिया है, इन सब का जब इन सब के अर्थ में आए, यानी कि इन सब का सेंस निकले उस सेंटेंस से, तो हम कौन सा सीक्वेंस फॉलो करते हैं? वन टू थ्री। कौन सा सीक्वेंस? वन टू थ्री। और जो हमारी वर्ब कैसी है वो कैसी आती है? हमेशा प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। कैसी वर्ब आती है? प्लूरल वर्ब। आइए एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इस रूल को। यहाँ पर दिया गया है हमने क्या कहा? वन टू थ्री। अब दोस्तों चेक करिएगा कि वन टू थ्री यहाँ पर फॉलो करता है या नहीं। आई जो है हमारा कौन सा है? फर्स्ट पर्सन है। यू जो है हमारा कौन सा है? सेकंड पर्सन है। एंड हमने क्या कहा? एंड से जुड़े हों। और ही जो है हमारा कौन सा पर्सन है? थर्ड पर्सन है। तो हमारा फर्स्ट सेकंड थर्ड का सीक्वेंस हो गया। आ, आ, तो हम देख लेते हैं I you and he are guilty. Guilty यानी कि कोई अपराध या दोष कर दिया हो आपने। तो हमने क्या कहा कि जब भी भूल दोष पाप अपराध ऐसा कोई नेगेटिव सेंस में हमने कोई काम किया हो और हमारा और हमारे ये पर्सन दिए गए हों और वन टू थ्री के सीक्वेंस में दिए गए हों तो हमारी जो वर्ब है वो कैसी आती है हमेशा? वर्ब हमेशा हमारी प्लूरल आती है। कैसी आती है हमारी वर्ब? हमेशा प्लूरल। तो ये रूल भी आप याद रखिएगा। पहला हमने जो सीक्वेंस पढ़ा था टू थ्री वन का पढ़ा था। फिर हमने उसमें पढ़ा कि अगर हमारे दो पर्सन हो तो टू थ्री आएंगे, टू वन आएंगे और थ्री वन आएंगे। तो इनमें हमारी वर्ब हमेशा कैसी आएगी? प्लूरल आएगी। और कभी-कभी जब हमारे एरर आते हैं तो हमारे ये सीक्वेंस भी गलत कर देते हैं। तो दोस्तों आप याद रखिएगा कि सीक्वेंस भी हमें कहीं ना कहीं सही करने को मिल सकता है। और हमने फिर अगले रूल में कहा, क्या कहा? हमने कहा कि अगर कोई भूल दोष पाप अपराध या फिर हम कह सकते हैं नेगेटिव सेंस वाली कोई बात हो तब जो सीक्वेंस है वो कैसा वन टू थ्री का फॉलो होता है। वर्ब तो हमारी प्लूरल आती ही है लेकिन जो सीक्वेंस है वो वन टू थ्री का फॉलो होगा। ऐसा यहाँ पर भी है दोस्तों, अगर दो पर्सन हो तो जैसे हमने उसमें दो पर्सन टू थ्री वन के सीक्वेंस में दो पर्सन पढ़े थे, इसी तरह हम वन टू थ्री के सीक्वेंस में अगर दो दो पर्सन हो तो कैसे आएंगे? पहले फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन, फिर सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन, फिर first person and third person. एक बार यहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड हो गया तो पहले हम कौन से लेंगे? फर्स्ट एंड सेकंड यानी कि ये दो। फिर हम कौन से लेंगे? सेकंड एंड थर्ड यानी कि कौन से? ये दो। और लास्ट में हम कौन से लेंगे? फर्स्ट एंड थर्ड यानी कि पहला और आखिरी। तो ये सीक्वेंस अगर दो में आता है और जहाँ पर नेगेटिव सेंस आता है यानी भूल अपराध या फिर दोष का सेंस आता है तो वहाँ पर भी ये वाला सीक्वेंस आएगा और वर्ब जो है वो हमेशा हमारी प्लूरल ही रहनी है इन सीक्वेंस में। ठीक है दोस्तों, हो सकता है आपको ये रूल समझ आ गया होगा। आइए नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। नेक्स्ट रूल हमारा यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट रूल है हमारा रूल नंबर अठारह और यहाँ पर कहा गया है many, a good many, a great many. ये जो हमारे तीन वर्ड हैं कौन कौन से? Many, a good many and a great many का प्रयोग बहुत के अर्थ में, बहुत यानी कि वेरी के अर्थ में। वेरी मीन्स क्या होता है दोस्तों? बहुत के अर्थ में, या फिर अनिश्चित संख्या यानी कि अनसर्टेन काउंट, यानी कि अनसर्टेन जिन जिस जो कुछ निश्चित ना हो, कैसा हो? अनिश्चित हो, यानी कि अनसर्टेन हो। कैसा हो? अनसर्टेन हो। उस का बोध कराए, अगर मतलब कि वेरी यानी कि बहुत या फिर अनिश्चित संख्या अनसर्टेन काउंटेबल के रूप में हो, तो हम जो हमारी वर्ब है वो कैसी आती है? हमेशा प्लूरल वर्ब आती है। कैसी? एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। अगर हमारे ये शब्द दिए गए हों many, a good many, a great many, इनसे बहुत का अर्थ निकले या फिर किसी अनिश्चित संख्या का अर्थ निकले, किसका? बहुत या फिर किसी अनिश्चित संख्या का अर्थ निकले किसी भी सेंटेंस में, तो हमारी जो वर्ब है वो प्लूरल वर्ब आती है। कैसी आती है? प्लूरल। जैसे कि हम देख लेते हैं many are absent from the class. Many का अर्थ यहाँ पर क्या आया है? वेरी, यानी जो बहुत से लोग थे या फिर स्टूडेंट्स थे, कुछ भी कह सकते हैं, क्लास में तो स्टूडेंट्स ही होते हैं मोस्टली, तो हमारे जो बहुत से स्टूडेंट्स थे वो कैसे थे? अब्सेंट थे क्लास से। तो यहाँ पर मैनी का अर्थ क्या हो गया? बहुत है। तो हमने क्या कहा था, जब many, a good many, a great many का अर्थ बहुत या फिर अनिश्चित संख्या के रूप में आए तो हमारी जो वर्ब है वो कैसी आती है? हमारी जो वर्ब है वो प्लूरल आती है। तो दोस्तों यह रूल आप याद रखिएगा। होप सो गाइज आप इसे समझ गए होंगे। आइए अपने नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। नेक्स्ट रूल यहाँ पर दिया गया है many, a great many, a good many, जो अभी हमने पढ़ा था। और इसके साथ अगर आपको प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन, अब आप प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन हम आपको इतने रूल पढ़ा चुके हैं जहाँ पर ये टर्म बहुत बार यूज किया गया है, तो हो सकता है दोस्तों आपको समझ आ गया होगा तब, लेकिन हम आपको फिर भी एक बार बता देते हैं। जैसे हम कहें प्लूरल नाउन, तो हमने कह दिया कि हमने जैसे ये जोड़ दिया राम एंड सीता, तो ये हमारे प्लूरल नाउन हो गए। हमने कह दिया प्लूरल प्रोनाउन, अगर हमने कह दिया दे, तो ये क्या हो गया हमारा प्लूरल प्रोनाउन। अगर many, a great many, a good many के साथ जो है हमारा प्लूरल नाउन या फिर प्लूरल प्रोनाउन साथ में आता है, तो जो हमारी वर्ब कैसी है, तब भी हमारी वर्ब प्लूरल होगी। जब ये हमारे ये तीन शब्द many, a good many, a great many जब बहुत या अनिश्चित संख्या का सेंस दे रहे थे तब भी हमारी वर्ब प्लूरल आई थी। और जब अब ये तीन वर्ड प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन के साथ आएंगे तब भी हमारी जो वर्ब है वो कैसी आएगी, वो प्लूरल आएगी। जैसे कि एग्जाम्पल में देख लेते हैं, यहाँ पर कहा गया है मैनी स्टूडेंट्स, ये स्टूडेंट्स कैसा है हमारा, प्लूरल है। मैनी स्टूडेंट्स हैव पास्ड, यानी बहुत से स्टूडेंट पास हो गए, तो हमारी जो वर्ब कैसी है, हमारी जो वर्ब है वो प्लूरल है। तो दोस्तों ये रूल 19 था हमारा, होप सो आप समझ गए होंगे। आइए नेक्स्ट पर चलते हैं। और दोस्तों आपको इन्हें लर्न करने से ज़्यादा जब हम आपको पढ़ा रहे हैं तो इन्हें सबसे ज़्यादा आपको समझने की ज़रूरत है दोस्तों। और अगर कहीं भी आपको छोटा सा भी पॉइंट नहीं समझ में आता है तो प्लीज़ आप हमें comment box में कमेंट करके बताइए कि आपको कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ आपको कौन सा वर्ड समझ में नहीं आ रहा, कहाँ आपको किस रूल को लर्न करने की ज़रूरत है। लर्न मत करिए, हमारे साथ आप समझते जाइए। आप जैसे जैसे समझते जाएंगे आपको लर्न करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको समझते ही समझते वो रूल याद हो जाएगा। आपको बस उसे कुछ टाइम बाद सिर्फ एक बार देखने की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, बस उसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो आइए अपने नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। नेक्स्ट रूल हम देख लेते हैं। मैनी, मैनी आ, इस बार मैनी आ है, नॉट ओनली मैनी। इस बार क्या है, मैनी आ मैनी एन, यानी कि हमारा जो मैनी आ या फिर मैनी एन, ये दो वर्ड हैं और इसके साथ सिंगुलर काउंटेबल नाउन। क्या सिंगुलर काउंटेबल नाउन आए तो हमारी वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। सिंगुलर काउंटेबल नाउन तो आप जानते होंगे दोस्तों, जैसे हमने कह दिया पेन, पेन कैसा है हमारा, पेन क्या है हमारा, पेन हमारा एक नाउन है, हमने कह दिया एक पेन, तो ये कैसा हो गया, ये एक क्या है हमारा, सिंगुलर है, सिंगुलर है, एक को हम गिन भी सकते हैं, तो कैसा हो गया, सिंगुलर काउंटेबल नाउन। तो यही है सिंगुलर काउंटेबल नाउन का मतलब। अब हमने कहा कि मैनी और मैनी एन के साथ अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन आए तो वर्ब हमारी सिंगुलर होती है। आइए इसे एग्जाम्पल से देख लेते हैं। एग्जाम्पल में दिया गया है मैनी आ, ये मैनी आ बॉय कैसा है हमारा, बॉय हमारा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। गोज, गोज कैसा है हमारा, ये हमारी सिंगुलर वर्ब है। गो तो नहीं दिया गया है, गोज होता है तो वो क्या होता है, सिंगुलर होता है, और अगर गो दिया होता है तो वो क्या होता है, प्लूरल होता है। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, many a boy goes to college in time, यानी कि बहुत से लड़के कॉलेज टाइम पर गए। तो हमने क्या कहा कि जब हमारे ये वर्ड दिए गए हों और इनके साथ हमारा सिंगुलर काउंटेबल नाउन दिया गया हो तो वर्ब हमेशा कैसी आती है, हमेशा सिंगुलर आती है। याद रखिएगा दोस्तों। आइए नेक्स्ट रूल को देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है इंडेफिनिट पर्सन, जैसे कि सॉरी इंडेफिनिट पर्सन नहीं दिया गया है, इंडेफिनिट प्रोनाउन। अब हमारे इंडेफिनिट प्रोनाउन क्या होते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है everybody, somebody, nobody, someone, no one, etcetera. ये जो जितने नाम आते हैं बडी से रिलेटेड, वन से रिलेटेड, वो हमारे कैसे होते हैं, इंडेफिनिट प्रोनाउन। और जब हम प्रोनाउन में डिस्कस करेंगे तब आपको और भी नाम देखने को मिलेंगे, बट अभी हम रूल समझने के लिए सिर्फ जान लेते हैं कि हमारे इंडेफिनिट प्रोनाउन होते क्या हैं। अगर हमारे इंडेफिनिट प्रोनाउन दिए गए हों तो हमारी वर्ब जो कैसी है वो कैसी आती है, हमेशा सिंगुलर आती है। कैसी आती है, वो सिंगुलर आती है। जैसे कि एग्जाम्पल से देख लेते हैं, everyone wants to qualify in the N D A examination, यानी कि प्रत्येक जो है वो एन डी ए एग्जामिनेशन पास करना चाहता है। तो हमारा यहाँ पे एवरी वन क्या है, ये हमारा इंडेफिनेट प्रोनाउन है। क्या है, इंडेफिनेट प्रोनाउन है। हमने कहा था जब इंडेफिनेट प्रोनाउन प्रोनाउन आए तो हमारी जो वर्ब क्या है वो सिंगुलर आनी चाहिए। कैसी, सिंगुलर आनी चाहिए। तो यहाँ पर वांट्स कैसा है हमारा, ये सिंगुलर है हमारा, तो हमारी वर्ब कैसी आई, सिंगुलर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं।
नेक्स्ट दिया गया है वन। क्या दिया गया है? वन। वन के साथ जो हमारा वन के साथ जैसे आपने देखा होगा हमारा जैसे प्रोनाउन हमने कहा था कि जैसे ही के साथ क्या आता है, ही के साथ क्या आता है हमारा हर, सॉरी ही के साथ हर नहीं, ही के साथ क्या आता है हमारा हिम, सॉरी दोस्तों ही के साथ आता है हमारा हिम एंड she के साथ आता है हमारा हर। क्या आता है? शी के साथ हमारा हर। ये इनके पजेसिव प्रोनाउन होते हैं। क्या होते हैं? पजेसिव प्रोनाउन। ऐसे ही वन जो होता है, वन का पजेसिव प्रोनाउन जो होता है वो वंश होता है। और वंश कैसे होता है? ऐसे हमेशा याद रखिएगा, वंश हम जब भी वन का पजेसिव प्रोनाउन लिखेंगे वो वंश लिखेंगे। कुछ लोग ऐसे भी लिख देते हैं दोस्तों, तो ये हमारा गलत हो जाता है। ये कैसा होता है? गलत हो जाता है। हमें वन के साथ हमेशा पजेसिव प्रोनाउन जो है वो वंश लिखना होता है। और वन क्या है हमारा? सिंगुलर है, तो इसके साथ हमारी वर्ब कैसी आती है? हमेशा सिंगुलर आती है। कैसी आती है? हमेशा सिंगुलर आती है। जैसे यहाँ पर हम एग्जाम्पल में देख लेते हैं, one should love one's country, तो यहाँ पर जो हमारी वर्ब है वो सिंगुलर है। और यहाँ पर जो हमने कहा था हमारा पजेसिव प्रोनाउन क्या है, वो वंस आना चाहिए। कैसा आना चाहिए? वंस। तो ये था हमारा रूल है। आइए अब नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट रूल में क्या दिया गया है? यहाँ पर दिया गया है a number of, a large number of, a great number of या फिर लार्ज नंबर ऑफ। क्या क्या दोस्तों याद रखिएगा, अ नंबर ऑफ दिया गया हो, अ लार्ज नंबर ऑफ दिया गया हो, अ ग्रेट नंबर ऑफ दिया गया हो या फिर सिर्फ लार्ज नंबर ऑफ दिया गया हो और इसके साथ जो है वो प्लूरल नाउन दिया गया हो। क्या दिया गया हो? प्लूरल नाउन। तब हम वर्ब जो है हमारी कैसी आएगी? वो हमारी प्लूरल वर्ब आएगी। अब सिंगुलर प्लूरल तो आप जानते ही हो और नाउन भी आप जानते हो, तो दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो जैसे हमने यहाँ पर क्या दिया कि हमारे जो इतने शब्द दिए गए हैं, a number of, a large number of, a great number of या फिर लार्ज नंबर ऑफ, अगर इन सब के साथ जो है वो हमारी प्लूरल नाउन आए तो हमारी वर्ब कैसी आती है? वर्ब जो है हमेशा हमारी प्लूरल आती है। आइए एग्जाम्पल से देख लेते हैं। एग्जाम्पल में दिया गया है अ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। क्या दिया गया है? A number of. A number of हो गया हमारे ये जितने भी शब्द दिए गए हैं उनमें से अ नंबर ऑफ हमने लिया। उसके बाद हमने कहा कि प्लूरल नाउन, क्या कहा? प्लूरल नाउन। तो ये रूल हमारा यहाँ तक फॉलो हुआ। और उसके बाद हमने कहा कि अगर ये दो चीज़ें एक साथ आएँ तब हमारी जो वर्ब है वो कैसी आती है? हमेशा प्लूरल आती है। कैसी आती है? हमेशा हमारी वर्ब हमेशा प्लूरल आती है। ये बात दोस्तों आप याद रखिएगा। अगर हमारे ये सारे शब्द दिए गए हों और साथ ही प्लूरल नाउन दिया गया हो तो हमारी वर्ब जो है हमेशा प्लूरल आती है।
आगे देख लेते हैं, नोट में कुछ दिया गया है। यहाँ पर दिया गया है लेकिन द नंबर ऑफ, क्या? द नंबर ऑफ. यहाँ पर हमने कहीं द नंबर ऑफ तो पढ़ा नहीं, यहाँ पर हमने पढ़ा a large number of, a large number of, a great number of है या फिर लार्ज नंबर ऑफ। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है द नंबर ऑफ का प्रयोग एक निश्चित संख्या के अर्थ में होता है और इसके बाद प्लूरल नाउन के रूप में प्रयुक्त हो, होता है तथा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। यहाँ पर कहने का मतलब यह है, जैसे एग्जाम्पल से देख लेते हैं, हमने कहा द नंबर ऑफ, हमने क्या कहा द नंबर ऑफ, और हमने कहा कि अगर इसके साथ हमारा प्लूरल नाउन आता है, बॉयज हमारा क्या है प्लूरल नाउन, तो हमने क्या कहा कि इसके साथ जो है वो हमारी सिंगुलर वर्ब होती है। ये यहाँ पर गलत टाइप हो गया है दोस्तों, ये हमारी जो वर्ब है यहाँ पर इज होगी, क्या है इज होगी। दोस्तों यहाँ पर ये मिस्टेक हो गई है, आ, यहाँ पर आप आर की जगह क्या कर लेंगे इज कर लेंगे, क्या कर लेंगे इज, क्योंकि कहा गया है जो हमारा द नंबर ऑफ आएगा और इसके साथ हमारी प्लूरल, प्लूरल नाउन आएगा तो हमारी जो वर्ब है वो हमेशा कैसी आएगी सिंगुलर आएगी, सिर्फ द नंबर के लिए। अगर यहाँ पर होता अ नंबर ऑफ, क्या होता अ नंबर ऑफ, तो हमारी जो वर्ब है वो कैसी आती प्लूरल। लेकिन बात है द नंबर, क्योंकि द जो है वो सर्टेन है, क्या है वो निश्चित है, इसलिए द नंबर ऑफ के साथ हमारा क्या आएगा, हमारी वर्ब कैसी आएगी सिंगुलर वर्ब आएगी। ये यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, आप यहाँ पर इज कर लीजिएगा दोस्तों। हमारा जो नेक्स्ट एंड लास्ट रूल है आज की वीडियो का वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है हमारा बोथ, सेवरल, वेरियस। कौन कौन से शब्द? बोथ, सेवरल और वेरियस का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। यानी इन तीन शब्दों के साथ कौन कौन से? बोथ, सेवरल और वेरियस। कौन कौन से शब्द? बोथ, सेवरल एंड वेरियस के साथ जो है आ, कौन सा ये वर्ब का प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे there are two girls in my flat, यानी कि मेरे फ्लैट में दो लड़कियां हैं, and both are extremely beautiful. तो यहाँ पर जो बोथ है एज अ सब्जेक्ट यूज हुआ है इसके लिए, तो यहाँ पर हमने कहा था कि बोथ, सेवरल या वेरियस एज अ सब्जेक्ट आए तो हमारी वर्ब कैसी आती है प्लूरल। तो यहाँ पर क्या कहा गया है बोथ आर एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल, तो बोथ के साथ जो है वो हमारी वर्ब कैसी आई, वो प्लूरल आई। तो दोस्तों ये तो थे हमारे आज के कुछ रूल, और जो भी कुछ रूल आपके बचे हैं वो हम आपके नेक्स्ट वीडियो में फिनिश कर देंगे, और साथ ही साथ आपका subject and verb agreement का जो चैप्टर है वो फिनिश हो जाएगा। और दोस्तों आपको जहाँ भी प्रॉब्लम आती है तो आप प्लीज़ एक बार comment box में कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि हमें यहाँ प्रॉब्लम आ रही है या फिर इस चीज़ में हमें डाउट है, तो हम आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। और साथ ही साथ हम आपकी जो आप हमें सजेशन देंगे उस पर भी ध्यान देंगे। और दोस्तों अगर कहीं आपको समझने में प्रॉब्लम हो रही है या फिर आपको लगता है कि हमें अपने वीडियोज़ में और अच्छे से सुधार लाना चाहिए तो आप हमारी गलतियों को हमें comment box में बताइए। आप जैसा कंटेंट चाहते हो हमें वो बताइए, हम आपके लिए वैसा ही कंटेंट लेके आएंगे। और हमेशा कोशिश करेंगे कि जो भी आपकी इंग्लिश जहाँ भी आप लैक करते हो इंग्लिश में, वो आपके एकदम स्ट्रॉन्ग पार्ट बन जाए, यानी कि आपको कभी इंग्लिश में प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों अच्छे से पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। Thankyou so much guys.